प्यारे विद्यार्थियों, मिशन मेरिट के इस वीडियो में आपका स्वागत है, जिसमें झारखंड का मॉडल पेपर नंबर तीन देखेंगे। विषय है आपका विज्ञान का। इंग्लिश प्लस हिंदी वर्जन में इसके कंप्लीट Solution को देखेंगे। उन्नीस प्रश्न रहेंगे। सेट टू हमने ऑलरेडी अपलोड कर दिया। सेट टू आप देख चुके होंगे और सेट थ्री ये आपके सामने है, जिसमें खंड ए में पहला प्रश्न जो पूछा गया है, विभवांतर की एसआई इकाई क्या है, उस उपकरण का नाम बताइए जो चालक के चर, टर्मिनल के बीच जो है विभवांतर को बनाए रखने में मदद करता है। तो यहाँ पे इंग्लिश में भी लिखा है क्वेश्चन और जो है इसका आंसर आप देख सकते हैं और सारे Pdf की लिंक मैं देख चुका हूं और वीडियो के बीच बीच में लिंक आती रहेगी, तो आप वहां से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। विभवांतर की जो एसआई इकाई होती है उसको हम वोल्ट से नापते हैं और साथ ही साथ बैटरी जो है, यही बैटरी या सेल जो है ये चालक के टर्मिनल के बीच में विभवांतर को बनाए रखने में मदद करता है। तो इस तरह से इसका दो नंबर में यह आंसर हो जाएगा। इंग्लिश में मैं यहाँ पे नीचे आंसर लिख चुका हूँ इसका। इसके बाद आते हैं हम दूसरे प्रश्न पे। दूसरा जो प्रश्न है इसमें पूछा गया एमीटर का प्रयोग किन कौन सी भौतिक राशि को मापने में किया जाता है, यानी कि एमीटर का प्रयोग जो है किस चीज को मापने के लिए किया जाता है, इससे विद्युत परिपथ में किस तरह संयोजित किया जाता है, तो इसको विद्युत परिपथ में किस तरह लगाया जाता है यह भी पूछा गया है। तो एमीटर का प्रयोग जो है विद्युत धारा मापने के लिए किया जाता है और इसे विद्युत परिपथ में जो है श्रेणी क्रम में लगाया जाता है। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट चीज है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें आपसे तीसरा नंबर पूछा गया है, सोल्डर जो एक मिश्र धातु है किन किन धातुओं से मिलकर के बना होता है। तो सोल्डर जो है एक मिश्र धातु है, आमतौर पर टिन और सीसा से बना हुआ होता है। इसके बाद चौथे प्रश्न के ऊपर आते हैं और इससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज जो आप देख लीजिए, आप लोगों के लिए सेल्फ टेस्ट और अर्धवार्षिक पेपर के हमने सेट्स जारी किए थे जो वार्षिक परीक्षाओं में बिल्कुल देखने को मिलेंगे, प्री बोर्ड परीक्षाओं में बिल्कुल देखने को मिलेंगे। आप देख रहे हैं ये वाला जो स्क्रीन पे सोशल साइंस का एमसीक्यू 40 एमसीक्यू इसके अंदर जो है बिल्कुल आप देख सकते हैं इसको, और इसमें से प्रश्न आएंगे ही आएंगे, बोर्ड में भी आएंगे और प्री बोर्ड में भी आएंगे। तो इन वीडियोस को आप लोगों ने नहीं देखा है और ये वीडियोस ऑलरेडी प्लेलिस्ट में अवेलेबल है। तो सोशल साइंस का डाल दिया था, गणित का डाल दिया था, उसके बाद साइंस का भी डाल दिया था, सारे एमसीक्यू बेस्ट से बेस्ट एमसीक्यू अवेलेबल है इसमें, और चालीस चालीस प्रश्न है जो आपका पैटर्न है। हिंदी का भी हमने डाल दिया था, इस तरह से इंग्लिश का भी डाल दिया था। सेल्फ टेस्ट के सारे वीडियोस देख लेना, इनसे अगर आपको अच्छा स्कोर करना है तो इन सभी वीडियोस को पढ़ना आवश्यक है। सेल्फ टेस्ट के नाम से ये वीडियो अवेलेबल है और यहाँ पर जो है आप देख रहे हैं इसका थंबनेल, ठीक है। और इसके बाद जो है प्री एग्जाम जो है आपका हिंदी का, इसका भी हमने डाला था। उसके बाद जो है सोशल साइंस का भी हमने प्री एग्जाम का जो है आपका डाला था। उसके बाद साइंस का भी जो प्री एग्जाम है उसका भी हमने डाला था और साथ ही साथ इंग्लिश का भी हमने डाला हुआ है। तो इन सभी वीडियोस को अगर आपने नहीं देखा है तो दोबारा बोलूंगा, बाद में मत पछताना कि सर ने तो वीडियो डाल दिए थे हमने नहीं देखा था, क्योंकि कई बार बच्चे बाद में कमेंट करते हैं कि सर हमें पहले पता होता तो हमने पढ़ लिया होता। तो आपको अब इस वीडियो के माध्यम से मैंने बता दिया, ये सारे वीडियोस जो आप देख रहे हैं ये सारे वीडियोस पढ़ लेना, देख लो दोबारा से। आइकन यहाँ पे आपके सामने दिखाई दे रहे हैं, सारे के सारे प्लेलिस्ट में अवेलेबल हैं। अगर आपको कोई प्लेलिस्ट नहीं मिलती है, ठीक है, आपको कोई भी प्लेलिस्ट नहीं मिलती है तो आप जो है कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। तो इन वीडियोस को देखना बहुत ही आवश्यक है, ये वीडियोस तो है ही हैं और इतना स्टडी मटेरियल हो जाएगा कि बाद में आपको पैर रखने की जगह नहीं मिलेगी, संभलने का जगह नहीं मिलेगा। इसलिए जितने वीडियोस डाले जा रहे हैं कंटिन्यूअस पढ़ते जाएं और शेयर करते जाएं। वंस आपके लिए सारे वीडियोस मैं अपलोड कर रहा हूं, इससे आपका एग्जाम स्कोर जो है परफेक्ट जाएगा। अगर आपको पढ़ना आता है तो पढ़ लीजिए, अगर नहीं पढ़ रहे हैं तो फिर बाद में पछताने वाला मौका ना आ पाए आपके पास, इसलिए पहले ही आपको आगाह कर रहा हूं कि ये सारे वीडियोस डाल दिए गए हैं। अब सेट नंबर थ्री साइंस का देखते हैं।
चौथे प्रश्न में पूछा गया, निम्नलिखित में कौन से यौगिक समजातीय श्रेणी के यौगिक होंगे? Which of the following compounds would be homogeneous homologous series compound. तो यहाँ पे आपका तो सी एच फोर जो आपका मीथेन है और सी टू एच सिक्स जो आपका इथेन है, ये दोनों को दोनों अल्केन्स होते हैं, ठीक है। यहाँ पे अल्केन्स हो जाएगा ये, और ये जो है ये आपका समजातीय श्रेणी के यौगिक कहलाते हैं, ठीक है। तो ये दो आंसर आपका मैंने यहाँ पे लिख दिया है। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है इसमें पूछा गया है स्त्रियों और पुरुषों में पाए जाने वाले लिंग गुणसूत्र कौन कौन से हैं। सभी को पता है कि महिलाओं में दो एक्स लिंग गुणसूत्र पाए जाते हैं और नर में एक एक्स गुणसूत्र और एक वाई गुणसूत्र जो है पाया जाता है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, परितंत्र के अजैव घटक का उदाहरण दीजिए। तो परितंत्र में अजैव घटक में जल है, मृदा है, वायु है, ये सारे के सारे क्या है, अजैव घटक हैं, ठीक है, इकोसिस्टम के। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया प्रत्येक पोषी स्तर पर उपलब्ध कार्बनिक पदार्थ का कितना प्रतिशत अगले स्तर तक पर, पर पहुंचता है। तो प्रत्येक पोषी स्तर पर उपलब्ध कार्बनिक पदार्थ का केवल दस प्रतिशत ही जो है अगले स्तर पर पहुंचता है, बाकी नाइन्टी परसेंट जो है ऊर्जा का उपयोग कर लिया जाता है उस स्टेज के जो भी जीव है उनके द्वारा, उस लेवल के जो भी जीव है उनके द्वारा। उसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है इसमें सेक्शन बी, सेक्शन बी में पूछा गया नीचे दिए गए दो तारों पी और क्यू में से किसका प्रतिरोध अधिक है और क्यों, ये आपको बताना है। यहाँ पे आपको दो है डायग्राम दिया गया है, पी दिया गया है जिसकी लंबाई एल है और इसका क्षेत्रफल जो है आपको एरिया दिया गया है ए, और दूसरे का जो है आपको दिया गया है क्यू और इसका एरिया दिया गया है ए बाई टू, यानी कि यहाँ पर जो है आपको लेंथ तो सेम है लेकिन एरियाज अलग अलग दिए गए हैं। तो अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल जितना छोटा होगा प्रतिरोध उतना ही अधिक होगा, ज्यादा क्षेत्रफल होगा तो प्रतिरोध को गुजरने में ज्यादा समय लगेगा, इसलिए जो है पी और क्यू की लंबाई समान है, आप देख सकते हैं। अतः तार क्यू का प्रतिरोध जो है अधिक होगा क्योंकि इसका क्षेत्रफल क्या है, ये कम है, किससे कम है, इसका क्षेत्रफल क्या है, ज्यादा है, ठीक है। इसलिए जो है आपको ध्यान रखना है कि ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सेट नंबर थ्री देख रहे हैं, इससे पहले सेट नंबर वन टू सॉल्व करवा दिया गया है, सेट नंबर थ्री देख रहे हैं, इससे पहले सभी विषय के सेट नंबर टू डाल दिए गए हैं, सेट नंबर तीन चल रहा है, इसके बाद में सारे सेट नंबर थ्री आएंगे, उसके बाद सेट नंबर फोर आएंगे। इस तरह से आपकी सीरीज चल रही है, कंटिन्यूअस देखते रहें, समय बर्बाद ना करें, समय आपके पास नहीं है और उस समय का अगर आप सदुपयोग करते हैं तो मेरिट में आने से आपको कोई नहीं रोक सकता है। लेकिन जो वीडियोस मैंने आपको स्क्रीन पे दिखाए हैं, अभी अभी थंबनेल जो आपने देखा है प्री टेस्ट के, वो देख लेना, अर्धवार्षिक परीक्षा के वो देख लेना, जरूर देख लेना। मैंने आज से कल लगभग लगभग पंद्रह से बीस दिन पहले उनको डाल दिया था आप लोगों के लिए, तो उनको जरूर देख लेना अगर आप फायदे में रहना चाहते हैं तो। और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना कि दोस्तों ये भी देख लो, इसमें से क्वेश्चंस आएंगे। तो यहाँ पे नाइन्थ क्वेश्चन है, चुंबकीय क्षेत्र की एसआई मात्रक जो है क्या होता है वो आपको बताना है। और जब एक चुंबकीय सुई को किसी धारावाही चालक के पास लाया जाता है तो वह विक्षेपित हो जाती है, क्यों? सबसे पहले चुंबकीय क्षेत्र का एसआई मात्रक जो है वो टेस्ला होता है, जिसको टी से डिनोट करते हैं, ठीक है। और किसी धारावाही चालक के पास रखी चुंबकीय सुई विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव के कारण जो है विक्षेपित हो जाती है। किस लिए विक्षेपित होती है? चुंबकीय जो है विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव के कारण, ठीक है। नेक्स्ट जो पार्ट है इसकी बात करें तो प्लेटिनम, सोना, चांदी का उपयोग आभूषण बनाने के लिए क्यों किया जाता है? क्योंकि ये जो है कोरोजन जल्दी से इनको नहीं पकड़ पाता है, ठीक है। और सबसे अधिक कठोर प्राकृतिक पदार्थ का नाम भी आपको बताना है। सबसे पहला क्वेश्चन, प्लेटिनम, सोना, चांदी का उपयोग आभूषण बनाने के लिए किया जाता है क्योंकि ये धातुएं अत्यंत तन्य, तन्य मतलब फ्लेक्सिबल होती हैं, ठीक है, डक्टाइल होती हैं, साथ ही साथ आधात वर्ध्य और तथा चमकदार होती हैं, ठीक है। इनको कूट पीट के किसी भी आकृति में आप दे सकते हो। साथ ही साथ इसका जो चमक होती है लिटरस होती है, जिसको हम बोल सकते हैं बहुत ज्यादा चमकीला होता है, ठीक है।
और जो है इनकी ऑक्सीजन से बंधुता जो है अत्यधिक कम है, यानी ऑक्सीजन के साथ ये रिएक्शन बहुत ही कम करते हैं। इस कारण से ये वायु में ऑक्सीजन व नमी से अभिक्रिया नहीं करते हैं और इन पे जो है जंग नहीं लगता, ये काले पीले जल्दी से नहीं पड़ते, जल्दी नहीं पड़ते, पड़ते हैं लेकिन बहुत ही समय लग जाता है, ठीक है, इन धातुओं को जंग वगैरह लगने में बहुत ज्यादा समय लगता है, ठीक है। इसके बी पार्ट में पूछा गया सबसे अधिक कठोर पदार्थ का नाम बताना है, तो पृथ्वी पर पाया जाने वाला सबसे अधिक कठोर पदार्थ जो है वो क्या है, डायमंड है, हीरा है। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है, निम्नलिखित यौगिकों की संरचना बनाइए। तो यहाँ पे मिथेनॉल दिया गया है, फॉर्मेल्डिहाइड दिया गया है और एसिटिक अम्ल दिया गया है। इन तीनों की संरचनाएं बतानी है। सबसे पहले हम मेथनॉल की बात करें तो मेथनॉल होता है सी एच थ्री ओ एच, तो सी आपका बीच में आ गया और इसके साथ में कितने आपके हाइड्रो सॉरी हाइड्रोजन कितने हैं, तीन, तो तीन हाइड्रोजन हमने यहाँ पे लगा दिए हैं और साथ में अल्कोहल ग्रुप है तो इसको ओ एच को लगा दिया है। मेथनॉल, ओल से हमारा अल्कोहल ग्रुप आ जाता है। फॉर्मेल्डिहाइड का स्ट्रक्चर जो होता है सी एच टू ओ होता है या एच सी ओ होता है, ठीक है, एच सी एच ओ होता है, ठीक है, या सी एच टू ओ भी बोला जाता है। तो ध्यान रखना है ये दोनों चीजें बराबर है। और यहाँ पर जो है इसका आपका जो संरचना बनेगा वो इस तरह से बनेगा। एसिटिक एसिड का स्ट्रक्चर बनाए, एसिटिक अम्ल का स्ट्रक्चर बनाए तो ये आपका जो है इसके साथ कार्बन कंपाउंड के साथ में तीन हाइड्रोजन बंद जो है बने रहेंगे, फिर कार्बन से कार्बन यौगिक जुड़ेगा, उसके साथ ऑक्सीजन जुड़ा रहेगा, आपका डबल बॉन्ड के साथ सिंगल बॉन्ड के साथ ऑक्सीजन के साथ में जो है आपका ओ एच जुड़ा रहेगा, ठीक है। तो आप डायरेक्ट भी ओ एच को जोड़ सकते हो। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। क्या होगा यदि हम पोषी स्तर के सभी जीवों को समाप्त कर दें? यदि हम किसी भी श्रृंखला में किसी भी पोषी स्तर के जीवों को समाप्त करते हैं तो उससे पहले वाले पोषी स्तरों की संख्या बढ़ जाएगी। कैसे बढ़ जाएगी? सपोज करिए कि यहाँ पर घास है, ठीक है, घास को जो है क्या खाता है आप जानते हो, घास को जो है आपका टिड्डा खाता है, ठीक है। घास को कौन खाता है? तो टिड्डा खाता है। अभी समझ लेना इस बात को, इससे आपको बहुत फायदा होने वाला है, क्या बताने वाला हूँ। तो घास को खाने वाला क्या है? टिड्डा है, सपोज करिए, ठीक है। टिड्डा आपने लिखा कि टिड्डा है, और टिड्डा को खाने वाला क्या है? मेंढक है, ठीक है, मेंढक है, फ्रॉग है। इस तरह से आगे चलती है। तो घास का को खाने वाला टिड्डा है, अगर मैं टिड्डा को मार दूं तो टिड्डा घास को कौन खाता था? टिड्डा खाता था। तो घास की संख्या क्या हो जाएगी? अपने आप बढ़ती रहेगी, क्योंकि इसको खाने वाला को हमने मार दिया है, खाने वाला कोई नहीं है। साथ ही साथ जो मेंढक इसको खा करके जिंदा रहता था, तो अगला पोषी स्तर भी प्रभावित हो जाएगा, वो भी खाने की वजह से तरस जाएगा और यहाँ पर घास की संख्या बढ़ जाएगी। यानी कि पिछले स्तर यानी पहले स्तर में जो है जो भी खाद्य श्रृंखला है उसका स्तर बढ़ जाएगा और उसके अगले स्तर में जो है वो खाद्य श्रृंखला जो है किसी और पर निर्भर हो जाएगा या फिर जो है वो भी उसका अंत हो जाएगा। इस तरह से कह सकते हैं कि अगर हम किसी भी स्तर के पोषी जीवों को समाप्त करें तो खाद्य श्रृंखला पूरी तरह से बिगड़ जाएगी। यानी कि यदि हम एक पोषी स्तर के सभी जीवों को मार दें तो इससे निचले पोषी स्तर पर जीवों की संख्या में वृद्धि हो जाएगी, यानी कि घास में वृद्धि हो रही है, ठीक है। जैसे अगर मैंने मेंढक को मार दिया तो टिड्डों की संख्या में वृद्धि हो जाएगी, है ना, और उच्च पोषी स्तर पर जीवों की संख्या कम हो जाएगी, ठीक है। और धीरे धीरे ये पोषी स्तर मेंढक को प्रभावित करेंगे, मेंढक वाला पोषी स्तर अगले जो सांप इसको खाता है सांप को प्रभावित करेगा। इस तरह से अगले जितने भी स्तर हैं उन पर जो है जीवों की संख्याओं में बिल्कुल कमी आ जाएगी, ठीक है। इससे जो है परिणाम स्वरूप आहार श्रृंखला जो है उसका संतुलन खराब हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट जो पार्ट है इसमें आपसे तीसरा तेरहवां क्वेश्चन पूछा गया है, आप कचरा प्रबंध की समस्या कम करने में क्या योगदान दे सकते हैं? किन्हीं दो तरीकों का वर्णन आपको करना है। कचरा निपटान की समस्याओं में हम निम्न तरह से योगदान कर सकते हैं, जिसमें जैव निम्नीकरण और अजैव निम्नीकरण अपशिष्ट पदार्थों को अलग अलग करके समाप्त करना होगा। साथ ही साथ अजैव निम्नीकरण अपशिष्ट पदार्थों का पुनः चक्रण यानी कि रिसाइकलिंग के बाद पुनः उपयोग यानी कि रीयूज करना चाहिए, जिसमें प्लास्टिक और धातुएं आती हैं। साथ ही साथ जैव निम्नीकरणीय पदार्थ जो होते हैं, अपशिष्ट पदार्थ, जैसे कि रसोई की बेकार सामग्री हो या खाना बनाने के बाद बची हुई सामग्री हो, पत्तियाँ हो, जिनको ज़मीन में गड्ढा खोद करके दबा देने से जो है खाद विकसित किया जा सकता है, जिससे पौधों को उच्च कोटि का खाद उपलब्ध हो सकता है और कचरे को आग से जलाकर नष्ट किया जा सकता है एवं बायोगैस का उत्पादन कचरा निपटान की समस्या को कम करता है। तो इस तरह से ये सारे के सारे निपटान बता सकते हैं। इंग्लिश में मैंने यहाँ पे सोल्यूशन दे दिया है। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है, इसकी बात करें तो यहाँ पर एकल जीव द्वारा उपार्जित लक्षण सामान्यतः अगली पीढ़ी में वंशानुगत नहीं होते हैं। क्यों? तो ये हमें बताना है। तो एकल जीव द्वारा उपार्जित लक्षण सामान्यतः अगली पीढ़ी में वंशानुगत नहीं होते हैं, क्योंकि एकल जीव द्वारा उपार्जित लक्षण कायिक ऊतकों में होने वाले परिवर्तन लैंगिक कोशिकाओं के डीएनए में नहीं जा सकते हैं। इस प्रकार यह लक्षण अनुवांशिक नहीं होते हैं। उदाहरण के लिए एक क्रिकेट खिलाड़ी, अपना क्रिकेट खिलाड़ी जो है, चाहे सचिन को मान लो, वो क्या है, बहुत अच्छा जो है, क्या है, बहुत बढ़िया बैट्समैन है, लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है कि उसका बेटा या उसके बेटे का बेटा जो है उसके जैसा खिलाड़ी बन पाए। तो इसी को बोला जाता है एक्वायर्ड जो है ट्रेट्स जो है वो नहीं कर सकते हैं लाइफ टाइम में जो इंडिविजुअल अटेम्प्ट करता है, ठीक है, तो वो अनुवांशिक नहीं जाते हैं, ये जो है जन्म के बाद में जो है प्राप्त की जाती है, ठीक है। ये जीवन काल के अंतर्गत जो है ये गुण जो है आपका अर्जित की जाती है। उसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है उसकी बात करते हैं। यहाँ पर सेक्शन सी की बात करें, सेक्शन सी में ओम का नियम लिखिए और इसका सत्यापन कीजिए। तो ओम का नियम क्या कहता है, यदि भौतिक अवस्थाएँ जैसे कि ताप, लंबाई इत्यादि स्थिर हो, तब किसी विद्युत परिपथ में प्रतिरोध के सिरों पर उत्पन्न वोल्टेज उस प्रतिरोध में प्रवाहित होने वाली धारा के समानुपाती होता है, यानी कि V is directly proportional to I होता है। सेट टू में, सेट वन में भी हमने देखा है, यानी कि V equals to I R। अगर हम इसका प्रोपोर्शनलिटी का साइन जो है ये आपका साइन हटाना है और इक्वल्स टू का साइन लगाना है, तो यहाँ पे हम जो है एक आर रेजिस्टेंस को यूज करेंगे तो इसके बराबर हो जाएगा। यहाँ पे आर क्या है, ये नियतांक है, कांस्टेंट है, जो चालक का प्रतिरोध दर्शाता है, ठीक है। इस तरह से हम ओम के नियम को जो है बता सकते हैं, ठीक है। इसके बाद जो है इसको हमें प्रूव भी करना है, तो प्रूव करने के लिए हमें बता देना है कि we can verify the experiment by the following diagram. तो हम यहाँ पे डायग्राम बना रहे हैं जिस, जिसमें हमने बैटरी लगा दिया या विभवांतर लगा दिया B one, B two, B three और बी फोर, ठीक है। यहाँ पे एक रेजिस्टेंस का यूज किया है हमने, साथ ही साथ यहाँ पर जो है एम्पियर मीटर लगा दिया, वोल्ट मीटर लगा दिया और एक कुंजी लगा दिया। इस तरह से हमने एक धारा का परिपथ बनाया और इसमें जो है आई वन और आई वी वन जो है आपके करंट हैं, ठीक है। यहाँ पे जब धारा बहेगी तो आपके वी वन में आई वन जाएगी, वी टू में आई टू जाएगी, वी टू में आई टू जाएगी, वी थ्री में I three जाएगी और वी फोर में आई फोर जाएगी। इस तरह से जो है आप कह सकते हैं कि सारा का सारा जो पोटेंशियल है वो वी टू के अक्रॉस क्या हो जाएगा, रेजिस्टेंस के थ्रू जाएगा, ठीक है। करंट जो है आपका कितना पास होगा, आई टू पास होगा अगर वी टू की बात करते हैं। इसी तरह से सभी में होगा। तो हम कह सकते हैं वी वन अपॉन में आई वन, क्योंकि हमारा जो है यहाँ पे देख सकते हो रेजिस्टेंस होता क्या है, अभी अभी हमने डायरेक्ट देखा था वी टू इक्वल टू, यहाँ पर जो आर का हम मान निकालेंगे तो आर इक्वल टू क्या हो जाएगा, आर यहीं छोड़ देंगे तो वी के नीचे आई आ जाएगा। सभी को मैथमेटिक्स पता है, तो वही चीज यहाँ पे बताई गई है। तो वी वन अपॉन में आई वन हो जाएगा, वी टू अपॉन में आई टू और वी थ्री अपॉन में I three और वी फोर अपॉन में I three I four equals to constant हो जाएगा, ठीक है। इसका हम ग्राफ बना सकते हैं आई और वी में, ठीक है। तो इस तरह से ही आप इसका समीकरण जो है बनाएंगे और इसी को मैंने यहाँ पे हिंदी में लिखा है, जो चीज मैंने प्रयोग आपको पूरा बताया वही प्रयोग यहाँ पे लिखा गया, पढ़ोगे तो समझ में आ जाएगा, कुछ भी नहीं है इसमें, बहुत ही सिंपल से लैंग्वेज में मैंने लिखा है, ठीक है। और यहाँ पर सारे के सारे जो है मैंने हिंदी में सोल्यूशन प्लस इंग्लिश में दे दिया है। तो यहाँ पर जो है आप इसको इसको लिख देना है और साथ ही साथ जो है ग्राफ जरूर बना देना है ताकि नंबर काटने का एग्जामिनर को मौका ना मिले। चार प्रतिरोध जो दिए गए हैं इसमें चार ओम, आठ ओम, बारह ओम और छह ओम है। इसको कैसे जोड़ा जाए कि कुल प्रतिरोध जो है अधिक हो जाए, मैक्सिमम हो जाए, कुल प्रतिरोध जो है मिनिमम हो जाए, कम हो जाए, और अधिकतम और न्यूनतम प्रतिरोध की जो है हमें गणना भी करनी है। तो सबसे पहले कुल प्रतिरोध जो अगर, अगर अधिक होगा तो सभी प्रतिरोधों को हम श्रेणी क्रम में जोड़ने पर जो हमारा अधिकतम प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। इसमें दूसरा जो पार्ट है इसमें क्या बताया गया है, कुल प्रतिरोध न्यूनतम कब होगा, जब हम इसको जो है पार्श्व क्रम में यानी सीरीज में जोड़ेंगे तो न्यूनतम मिल जाएगा, ठीक है। और थर्ड पार्ट जो है इसमें आपसे बोला गया है अधिकतम और न्यूनतम प्रतिरोध की गणना कर लेते हैं तो हमारा मैक्सिमम कब मिलेगा, मिनिमम कब मिलेगा और कितना मिलेगा हम बता देते हैं। तो सबसे पहले अधिकतम प्रतिरोध की बात करते हैं। पहले क्वेश्चन जो पूछा गया है मैक्सिमम रेजिस्टेंस कब मिलेगा, जब हम इसको हम सारे के सारे जोड़ देंगे। तो यहाँ पर जो है आपका सीधा सीधा R equals to one R one plus R two plus R three plus R four जोड़ोगे तो हमारे पास सबसे अधिकतम प्रतिरोध जो आ जाएगा वो आ जाएगा तीस ओम। और जो है न्यूनतम प्रतिरोध जो है आपको निकालना है, पार्श्वक्रम में जोड़ देंगे तो सबका सब प्रतिरोध जो है एक बटे आर वन, एक बटे are to, एक बटे आर थ्री, एक बटे आर फोर से जोड़ दिया जाएगा। सबको बटे में कर दीजिए और बटे में करने के बाद जब इसका मान निकालोगे तो प्रतिरोध आठ बटे पांच आ जाएगा, जो कि हमारा मिनिमम होगा, न्यूनतम होगा। तो ये हमने गणना भी कर दी और बता भी दिया कि मिनिमम कब होगा, मैक्सिमम कब होगा, कैसे जोड़ना होगा। इसके बाद सत्रह जो क्वेश्चन है, मिसेल क्या है, जब साबुन को जल में डाला जाता है तो मिशेल का निर्माण क्यों होता है? क्या एथनोइक जैसे सॉरी एथेनॉल जैसे दूसरे विलायकों में भी मिसेल का निर्माण होगा? तो सबसे पहले हम बात करते हैं जब साबुन को जल में घोलते हैं, ठीक है, जब साबुन को जल में को जल में घोलते हैं, ठीक है, यहाँ पे घोलते हैं घोलते हैं तो इसके अणु एक विशेष प्रकार की संरचना बना लेते हैं और इसका एक आयनिक सिरा जो है वो जल के अंदर होता है और दूसरा आयनिक सिरा जो है जल के बाहर होता है, ठीक है। और इसी विशेष संरचना को जो है मिशेल कहा जाता है। सिंपल सा लैंग्वेज में हमने यूज किया है। साबुन के अणु में दो भाग होते हैं, एक आपका जो है लंबी हाइड्रोजन कार्बन वाली पूंछ जिसको जल विरागी सिरा हाइड्रोकार्बन में विलय होता है ये, और साथ ही साथ छोटा आयनिक सिरा जिसको जल रागी सिरा कहा जाता है जो जल में विलय होता है, ठीक है। अब इस तरह से आप डायग्राम देख सकते हो, जल रागी सिरा इधर होता है और जल विरागी सिरा इस तरह से बाहर होता है, ठीक है। साबुन का कण जो है यहाँ पर ये दिखाया गया साबुन का कण है। और फिर अब यहाँ पे हम बता देंगे जब साबुन जल की सतह पर होता है तो इसका आयनिक सिरा जल के अंदर तथा जल विरागी सिरा जल के बाहर होता है। इससे ठीक विपरीत जब साबुन के अणु जल के भीतर होते हैं तो इसका आयनिक सिरा जो बाहर की ओर तथा दूसरा सिरा अर्थात जल विरागी सिरा जो है अंदर की ओर होता है और ऐसा साबुन के अणुओं का एक बड़ा गुच्छा जो है बढ़ने के कारण कारण जो है हो जाता है। और इस प्रकार जब साबुन को जल में डाला जाता है तो यह मिसेल का निर्माण करता है। यही कारण है कि साबुन पानी में मिसेल का निर्माण करता है, परंतु दूसरे विलायक जैसे एथेनॉल आदि जो है उनके साथ मिसेल नहीं बन पाता है, ठीक है। इसको हमने यहाँ पे इंग्लिश में बताया है, इसी क्वेश्चन के आंसर को डायग्राम ऊपर से आप बना लेंगे। इसके बाद में जो नेक्स्ट पार्ट है उसकी बात करते हैं। इसमें पूछा गया है वंशानुगत लक्षण से आप क्या समझते हैं और मेंडल के प्रयोग से कैसे पता चला कि विभिन्न विकल्पी लक्षण स्वतंत्र रूप से अनुवांशिक होते हैं। सबसे पहले ए पार्ट की बात करें, वंशानुगत लक्षण क्या होते हैं? तो माता पिता से पीढ़ी दर पीढ़ी संतानों में स्थानांतरण होने वाले लक्षणों को वनवांशिक लक्षण कहते हैं। ये लक्षण जो है डीएनए पर निर्भर करते हैं और एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में स्थानांतरित होते रहते हैं। उसके बाद बी पार्ट में जो है मेंडल के प्रयोग से कैसे पता चला कि स्वतंत्र लक्षण जो है वंशानुगत होते हैं? तो मेंडल ने द्विसंकरण द्विसंकरण क्रॉस का अध्ययन किया, जिसमें उन्होंने दो पौधे, जिसमें एक जो एक के बीज पीले तथा गोल और लेकिन दूसरे के जो है हर्रे तथा झुर्रीदार थे। एफ वन पीढ़ी जो पहली पीढ़ी थी वो में उसमें केवल जो पीले बीज ही उसको प्राप्त हुए और एफ टू पीढ़ी के पौधों का जो स्वपरागण कराया गया जब एक्सपेरिमेंट किया गया तो चार प्रकार के बीज प्राप्त हुए, जिसमें आपके पीले और गोल बीज जो है नौ मिले और पीले तथा झुर्रीदार बीजों की जो अनुपात है नौ तीन तीन एक रहेगा, ठीक है, और हरे और गोल का तीन और हरे और झुर्रीदार बीज का एक एक, ठीक है। तो इस तरह से ये अनुपात मिले। तो हम कह सकते हैं कि एफ टू जो लक्षण प्राप्त हुआ वो नौ तीन तीन एक। उपरोक्त से स्पष्ट है कि बीजों के रंग का अनुपात तथा बीजों की आकृति का अनुपात एक दूसरे के साथ मिश्रित नहीं होते हैं, बल्कि स्वतंत्र रूप से वंशानुगत होते हैं, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो आपका गोल बीज जो है अलग है और पीले और झुर्रीदार बीज अलग है, हरे और गोल बीज अलग है और हरे झुर्रीदार बीज अलग है। तो इसी को हमने यहाँ पे इंग्लिश में लिख दिया है और यही आपको जो है यहाँ पर इस तीनों को चारों को लिख देना है, इसमें भी अगर लिखना चाहो तो। इसके बाद अंतिम प्रश्न की तरफ बढ़ चुके हैं। अजैव निम्नीकरणीय पदार्थ क्या है? हमारे द्वारा उत्पादित अजैव निम्नीकरण कचरे से कौन सी समस्याएं उत्पन्न होती है? सबसे पहले वे पदार्थ जो जैविक प्रक्रमों द्वारा अपघटित नहीं हो पाते हैं वो अजैव निम्नीकरणीय पदार्थ कहलाते हैं। और दूसरा जो है हमारे द्वारा उत्पादित अजैव निम्नीकरण कचरे में कौन सी समस्याएं हमारे उत्पन्न होती हैं? तो यहाँ पर जो है हमारे द्वारा उत्पादित अजैव निम्नीकरण कचरों से जो है नालियां चौक हो जाती हैं, बंद हो जाती है, मिट्टी खराब हो जाती है, विनाश हो जाता है, फर्टिलिटी खत्म हो जाती है, प्लास्टिक खाने से जो मवेशी जो जानवर है उनकी मौत हो जाती है, पारिस्थितिक संतुलन जो है बिगड़ जाता है, वायु प्रदूषण होता है, जल प्रदूषण होता है, भूमि प्रदूषण तो होता ही होता है, और खतरनाक पदार्थों का जैविक आवर्धन होता है, यानी कि आवर्धन का मतलब, जैविक आवर्धन का मतलब है ये पदार्थ जो है हमारे खाद्य श्रृंखला में मिल जाते हैं, जुड़ जाते हैं और मिट्टी की उर्वरता को प्रभावित करते हैं और फसल की उपज भी कम हो जाती है। तो इस तरह से इसका आंसर्स लिखेंगे आप। यहाँ पे मैंने इंग्लिश में इसके आंसर्स लिख दिए हैं, जो भी प्रॉब्लम्स अराइज होती हैं ये सारे के सारे रीजन हैं। तो इस तरह से ये आपका क्वेश्चन पेपर था। अगले सेट के लिए बिल्कुल आप तैयार रहें। नेक्स्ट सेट जो है आपका फिर नेक्स्ट सब्जेक्ट का कंटिन्यूअस आते रहेंगे सारे सेट्स, उसके लिए बने रहें चैनल पे और मैक्सिमम शेयर करें और जो वीडियोस मैंने बताए हैं उनको जरूर देखें। प्लेलिस्ट आपके सामने आ रही है, टच करके इसमें सारी वीडियोस देख सकते हैं। Thank you very much, have a good day.